हेलो एवरीवन, आप सबका बहुत बहुत स्वागत है मेरे इस यूट्यूब चैनल इंजीनियरिंग कैप्सूल्स में। और इस वीडियो में हम जो भी आपकी क्वेरीज़ हैं, जो बच्चे बहुत दिनों से मेरे से पूछ रहे हैं, कहीं फेसबुक पे कमेंट, कहीं फेसबुक पे मैसेज कर रहे हैं, व्हाट्सएप पे मैसेज कर रहे हैं, और कई बच्चों के कमेंट्स मैंने यहाँ पे पढ़े और बच्चे कह रहे हैं कि हमें कॉलेज और बोर्ड की तरफ से कोई रिस्पांस नहीं मिल रहा। तो मैं कोशिश करूँगा इन सवालों को मैं जो भी आपकी क्वेरीज़ हैं उनको इस वीडियो में कवर कर सकूँ। वैसे लास्ट वीडियो में भी अगर आप देखते तो मैंने बहुत सारे जो आपकी क्वेरीज़ हैं उसको कोशिश की थी वीडियो में कवर करने की। तो आप वीडियो को पूरा देखा करें, आधी वीडियो मत देखा करें, मैंने पूरी वीडियो में उसको समझाया हुआ है। दूसरी तो चलिए मैं उस पर आता हूँ, लेकिन उससे पहले अब मैं आपको <coughs> हर चीज़ वीडियो पे नहीं कवर की जा सकती। नोटिफिकेशंस कई बार मैं बाकी प्लेटफॉर्म्स पे भी अपने जो हमारे इंजीनियरिंग कैप्सूल्स के हैं वहाँ पे शेयर करता रहता हूँ। मैं आपके साथ पहले तो इंजीनियरिंग कैप्सूल्स के बाकी जो जहाँ जहाँ पे भी हमारे जहाँ जहाँ पे भी हमारे चैनल हैं वो आपको मैं बता देता हूँ। तो हमारे साथ अगर आप जुड़ सकते हैं इंस्टाग्राम पे, इंस्टाग्राम पे हमारा ये पेज है RMA igniting intellect नाम से। ये हमारा एक्चुअल में इंस्टीट्यूट है जहाँ पे हम पॉलिटेक्निक और बीटेक की कोचिंग जो है वो पिछले पाँच साल से प्रोवाइड कर रहे हैं। उसके बाद हम आप व्हाट्सएप पे भी मेरे साथ जुड़ सकते हैं। व्हाट्सएप पे हमारा इंजीनियरिंग कैप्सूल नाम का ग्रुप है, वहाँ पे आप जुड़ सकते हैं और उसका नंबर मैंने लास्ट टाइम भी वीडियो में शेयर किया हुआ है। और अगर आपके पास नंबर नहीं है, नंबर आप नोट कर सकते हैं nine six double two one two one six nine two. Description में मैं ये शेयर कर दूंगा आपके साथ, यहाँ स्क्रीन पे भी आपके साथ शेयर हो रहा होगा। उसके बाद टेलीग्राम ऐप पे आप मेरे साथ जुड़ सकते हैं। टेलीग्राम में भी हमारा चैनल है इंजीनियरिंग कैप्सूल्स का, वहाँ पे आप सब्सक्राइब कर सकते हैं। लेटेस्ट जो भी वीडियो मेरी आती है उसका लिंक यहाँ पे शेयर हो जाता है और साथ में ही जो नोटिस है वो भी आप यहाँ से ले सकते हैं। और तरह की कोई पीडीएफ वगैरह जो है या नोट्स वगैरह या पुराने पेपर जो हैं वो हम यहाँ पे शेयर करते रहते हैं। उसके अलावा इन आप मेरे साथ पर्सनली भी जुड़ सकते हैं। मेरा इंस्टाग्राम पे चैनल है राहुल मर्चेंट नाम से, आप उसको भी फॉलो कर सकते हैं। अगर आप मेरे साथ जुड़ना चाहते हैं या कोई कोई भी आपकी सिविल इंजीनियरिंग के रिलेटेड कोई भी क्वेरी है आप मुझसे पूछ सकते हैं, उसके रिलेटेड भी सवाल। तो अब मैं स्टार्ट करता हूँ जो भी आपके आ, सवाल हैं। कुछ बच्चों के ये सवाल, सबसे मेन सवाल जो हर बच्चा मेरे से पूछ रहा है, एग्ज़ाम ऑनलाइन होंगे या ऑफलाइन होंगे सेकंड, फोर्थ और फिफ्थ के? सेकंड, फोर्थ और फिफ्थ के जो 2020 में आपके मई जून सेशन में पेपर होने थे जो नहीं हुए थे कोविड नाइन्टीन की वजह से, वो अब मार्च में हो रहे हैं। बहुत सारे बच्चों को ये कन्फ्यूज़न है कि वो ऑनलाइन होंगे या ऑफलाइन होंगे। देखिए, अभी तक बोर्ड की तरफ से कोई भी नोटिस ऐसा नहीं आया जिसमें उन्होंने कहीं पे इस चीज़ को नोटिफाई किया हो, लेकिन होंगे मल्टीपल चॉइस, जो मेरा आइडिया है। और ये मैंने आइडिया इस हिसाब से लगाया है क्योंकि आप अगर डेट शीट को देखते हैं ध्यान से, तो डेट शीट में एग्ज़ाम की जो टाइमिंग है वो टाइमिंग तीन घंटे की टाइम नहीं है, वो एक दो घंटे का टाइम उन्होंने दिया हुआ है, जिससे ये पता लगता है कि जो एग्ज़ाम है वो आ, होगा एम सी क्यू। अब ऑफलाइन होगा या ऑनलाइन होगा इसके बारे में अभी तक कोई भी यहाँ पर स्पेसिफाई नहीं किया हो, लेकिन जो मुझे कुछ सोर्सेज से पता लग रहा है एम सी क्यू ऑफलाइन होंगे। मतलब सेकंड, फोर्थ और फिफ्थ सेमेस्टर के जो एग्ज़ाम हैं वो एम सी क्यू होंगे और ऑफलाइन होंगे, यानी आपको एग्ज़ाम देने के लिए एग्ज़ामिनेशन सेंटर में आना पड़ेगा। और एग्ज़ामिनेशन सेंटर्स भी ज़्यादातर आपके शायद कॉलेज में ही हो सकता है कि आपके कॉलेज में ही बने, ठीक है। बट इस आ, आ, क्योंकि बोर्ड की तरफ से कोई नोटिफिकेशन ऐसी नहीं आई हुई है, इसलिए इस चीज़ को आप पक्का नहीं मानकर चल सकते। सिर्फ र्यूमर्स और कुछ सोर्सेज से मुझे पता लगा है कि ऐसा हुआ है, ठीक है, कि ऐसा होगा, आपका एग्ज़ाम जो है वो ऑफलाइन होंगे और एम सी क्यू होंगे। उसके बाद दूसरा सवाल ये था कि फ़र्स्ट के जो एग्ज़ाम हैं, ये एग्ज़ामिनेशन अभी फ़र्स्ट की तरह के लिए कोई नोटिफिकेशन नहीं आई हुई, फ़र्स्ट सेमेस्टर के लिए जो आपके फॉर्म्स थे वो नहीं फिलअप हो रहे, तो अभी तक जब नोटिफिकेशन जब तक नहीं आती तब तक हम इसके बारे में कुछ नहीं कह सकते, ठीक है। उसके बाद और फर्स्ट सेमेस्टर के वो बाद में भी कंडक्ट कर सकते हैं, क्यों थर्ड और फिफ्थ के लिए उनके ऊपर प्रेशर था, क्योंकि थर्ड और फिफ्थ अगर लेट हो जाता है नवंबर दिसंबर का सेशन तो फिर सिक्स सेमेस्टर पे अफेक्ट पड़ेगा। और इस साल जिन बच्चों ने सिक्स सेमेस्टर पास आउट करना था और अगर उनके पीछे कोई सप्ली रहती है तो उसका रिज़ल्ट जो है वो सिक्स्थ के बाद आएगा। तो ये प्रॉब्लम थी, इसलिए इन्होंने फोर्थ और फिफ्थ के एग्ज़ाम जो है इनको थर्ड और फिफ्थ के एग्ज़ाम इनको टाइमली कंडक्ट करने हैं, तो इसलिए ज़्यादा इनका फोकस थर्ड और फिफ्थ पे है। तो फर्स्ट के भी एग्ज़ाम जल्दी ही हो जाएंगे, ठीक है। और बाकी आप बहुत सारे बच्चे पूछ रहे हैं हमें प्रॉब्लम आ रही है फॉर्म फिलअप करने में। देखिए, फॉर्म फिलअप करने में <clears throat> एक तो बच्चे बोल रहे हैं कि हमारे वही ओल्ड जो न्यू न्यू अकाउंट बनाना ज़रूरी है या नहीं ज़रूरी है। देखिए, न्यू अकाउंट बनाना ज़रूरी नहीं है। अगर लास्ट टाइम आपने वीडियो देखा होगा, लास्ट वीडियो में मैंने आपको क्लेरिफाई किया था, बोर्ड की तरफ से भी नोटिफिकेशन उन्होंने भी इसको नोटिफाई किया हुआ है कि आपको अकाउंट बनाना ज़रूरी नहीं है, बट अगर आपका पिछले अकाउंट से नहीं हो रहा तो अगर आपकी नहीं पिछला अकाउंट काम कर रहा है या आपका फ़ोन नंबर बंद हो चुका है तो तब आप नया अकाउंट बना सकते हैं। उस केस में आप नया अकाउंट बनाएँ और वहाँ से फॉर्म फिलअप कर सकते हैं। और नया फ़ोन नंबर होना चाहिए मतलब पहले वो फ़ोन नंबर यूज़ नहीं किया होना चाहिए। एक तो चीज़ ये है। दूसरी चीज़, अब बच्चों को प्रॉब्लम ये आ रही है, जब वो नया अकाउंट बना रहे हैं तो उनका पुराना वाला जो है वो कह रहे हैं वहाँ पे हमारी पेमेंट जो है, जो हमने की हुई है वहाँ पे पेमेंट, वो वहाँ पे स्टेटस शो नहीं हो रहा, वो स्टेटस जो है हमारा वहाँ से हट रहा है। तो देखिए, अगर आपने पेमेंट की है, आपके पास स्क्रीनशॉट है उसका, तो आपको घबराने वाली कोई बात नहीं है। अगर आपके पास रिसिप्ट है, आपने उसके स्क्रीनशॉट पहले से रखा हुआ है अपने पास, तो फिर कोई इशू नहीं है। अगर नहीं है आपके पास तो फिर आप बोर्ड को कांटेक्ट करें और उनसे इस चीज़ के लिए आप अगर आपका फ़ोन नहीं मिल रहा है या आपको वहाँ से रिप्लाई नहीं आ रहा तो आप खुद भी जाकर विज़िट कर सकते हैं और उनसे मिल सकते हैं और उनसे जो भी आपकी प्रॉब्लम है उसके लिए वो कर सकते हैं। उससे पहले आप एक बार अपने कॉलेज में भी फ़ोन कर लीजिए, कॉलेज वालों से भी पूछ सकते हैं जो भी आपकी प्रॉब्लम है, ठीक है। तो यही मेन मेन थे। और हाँ, उसके बाद लास्ट में आप पूछ रहे हैं बच्चे कुछ कि जो अप्रैल में एग्ज़ाम्स होंगे हमारे थर्ड और फिफ्थ के, ये ऑनलाइन होंगे या ऑफलाइन होंगे। मैंने पहले भी आपको कहा था कि अभी तक इसके बारे में कोई भी आ, कोई भी नोटिफिकेशन, कोई भी वो बोर्ड की तरफ से तो नहीं मिला। अगर आप अपने टीचर्स से पूछते हैं, अपने कॉलेजेस से पूछते हैं, तो अपने कॉलेजेस से अगर पूछेंगे, टीचर्स से पूछेंगे या तो उनकी तरफ से जो जो भी जो आंसर आपको मिल रहे हैं उसको हम सही मानकर नहीं चल सकते। मोस्ट ऑफ द जो भी सोर्सेज के थ्रू जो मुझे पता लग रहा है कि पेपर ऑनलाइन होने के चांसेस हैं। ऑनलाइन होंगे एमसीक्यू, इसके चांसेस हैं, ऑनलाइन हो सकते हैं, एमसीक्यू हो सकते हैं, इसके चांसेस हैं, लेकिन ये हंड्रेड परसेंट श्योर नहीं है। दूसरी चीज़, या तो ऑनलाइन होंगे एमसीक्यू या ऑफलाइन होंगे एमसीक्यू, इन दोनों के चांस सबसे ज़्यादा हैं। हाँ, तीसरे वाले के चांस कम है, लेकिन हो वो भी सकता है कि आपके पेन पेपर मोड से हो। तो ज़्यादा चांस हम मान लेते हैं ऑनलाइन हो सकते हैं, और दूसरा ऑफलाइन, दूसरा ऑप्शन ऑफलाइन का है, ठीक है। तो फ़िलहाल अभी पता लग जाएगा इन एग्ज़ाम, बहुत जल्द आपको पता लग जाएगा। लेकिन मेन अभी ये है कि जिनके दस मार्च से एग्ज़ाम है उनके ऑनलाइन होंगे या ऑफलाइन होंगे। उनके ऑफलाइन होने के चांस है, ऑनलाइन के तो चांस बहुत ही कम है इन बच्चों के। ऑफलाइन होंगे और एमसीक्यू होंगे, एमसीक्यू होने के चांस ज़्यादा है, ठीक है। तो ये कुछ क्वेश्चंस थे जो मुझे बार बार इनके बारे में बच्चे पूछ रहे थे, ठीक है। तो मैंने कोशिश की इन जो भी जवाब हैं इनकी मैं आपको दे सकूं। इसके अलावा कोई अगर आपको सवाल क्वेरी करनी हो, मेरा फ़ोन नंबर है, आप वहाँ पे मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं।
आप मुझे, मेरे साथ मेरे व्हाट्सएप नंबर पे जुड़ सकते हैं। व्हाट्सएप नंबर नीचे शेयर किया हुआ है मैंने। लेकिन सवाल कोशिश करें रेलिवेंट हो और मैंने पहले उसका जवाब वीडियो में ना दिया हो, ठीक है? आप वैसे सवाल पूछें और अगर मैं सवाल का जवाब नहीं दे पा रहा तो आप मेरी नेक्स्ट वीडियो का ज़रूर वेट करें। कई बार मुझे नहीं पता होता तो मैं उसका जवाब आपको नहीं दे पाता, ठीक है? तो ज़्यादा उस वक्त आप पैनिक मत होएँ, मैं आपको उसका जवाब नेक्स्ट वीडियो में कोशिश करूँगा देने की। Thank you very much for watching this video. God bless you all. अपने दोस्तों के साथ भी इस वीडियो को शेयर करें ज़्यादा से ज़्यादा, ताकि उनको भी जो भी जे के एस बोर्ड की लेटेस्ट अपडेट्स हैं उन तक भी पहुंच सकें।